सिवान जिले के गुठनी प्रखंड के पड़ी पंचायत के पूर्व मुखिया प्रत्याशी और कंस्ट्रक्शन ठेकेदार अशोक दुबे हत्याकांड में पुलिस ने बैज तिवारी के साथ एक व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि गुठनी प्रखंड के पिपरपाती गांव निवासी अशोक दुबे को जमीनी रंजिश में साजिश रचकर कुछ लोगों के द्वारा उनको गोली मारकर टेकनिया खुट्टी के समीप मौत के घाट उतार दिया गया था, जिसके बाद आसपास के क्षेत्रों में चर्चा का विषय बन गया था। हालांकि इस मामले में पुलिस ने उमेश तिवारी उर्फ बैज तिवारी समेत मंटू मिश्रा को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि गुठनी थाने की पुलिस ने बैज तिवारी को उनके घर से और मंटू मिश्रा को उनके दुकान से गिरफ्तार किया है। गुठनी थाना प्रभारी से जब मैंने बातचीत किया तो उन्होंने साफ तौर पर बताया कि अशोक दुबे हत्याकांड में पुलिस ने उमेश तिवारी उर्फ बैज तिवारी और मंटू मिश्रा को पुलिस गिरफ्तार कर लिया है। तो आपको हम एक बार फिर से बताते चले कि पिपरपाती गांव निवासी अशोक दुबे हत्याकांड में गुठनी पुलिस ने उमेश तिवारी उर्फ बैज तिवारी को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बताते चले कि बैज तिवारी के साथ साथ टेकनिया गांव निवासी मंटू मिश्रा को उनके दुकान से पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। हालांकि अशोक दुबे हत्याकांड में उमेश तिवारी उर्फ बैज तिवारी और मंटू मिश्रा की गिरफ्तारी को लेकर क्षेत्र में लोगों के बीच चर्चा का विषय बना हुआ है।